Hello everyone, welcome to my YouTube channel. तो इस वीडियो में हम Chrome Browser की हिस्ट्री कैसे डिलीट करनी है वो देखेंगे। तो let's get started. तो सबसे पहले मैं जाऊंगी अपनी मोबाइल स्क्रीन में, उसके बाद मैं यहाँ से Chrome Browser में जाऊंगी और उसके बाद ये थ्री डॉट्स पे क्लिक करूंगी। उसके बाद जो हिस्ट्री का ऑप्शन दिखाई देता है वहाँ पे वहाँ पे मैं क्लिक करूंगी। और अगर आपको हिस्ट्री का बटन यहाँ पे नहीं दिखाई देता तो सेटिंग्स में जाके आप ढूंढ सकते हो। तो यहाँ से मैं हिस्ट्री में जाऊंगी और उसके बाद यहाँ से सारी जो हिस्ट्री है जो कि मैंने यहाँ पे ट्राई की है, जो सर्च किया है, ये यहाँ पे दिखाई देगी। तो मैं यहाँ से हिस्ट्री ऐसे ऐसे टैब क्लोज करके वो हिस्ट्री डिलीट कर सकती हूँ। बट अगर सारी हिस्ट्री मुझे यहाँ से डिलीट करनी है तो क्लियर ब्राउजिंग डेटा यहाँ पे मुझे क्लिक करना पड़ेगा। और उसके बाद ये ऑल टाइम है, देखो यहाँ पे मैंने ऑल टाइम सेटिंग्स में रखा है। तो last fifteen minute, last hour, last twenty four hours, last seven days and last four week. Means इसके हिसाब से आपको कौन सी हिस्ट्री डिलीट करनी है, लास्ट फिफ्टीन मिनट्स की, लास्ट our की, लास्ट ट्वेंटी फोर आवर्स की और लास्ट सेवन डेज की और लास्ट फोर वीक्स की। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करती है कि आपको कैसे चॉइस करना है। तो यहाँ पे मैंने ऑल टाइम पे क्लिक किया है क्लिक किया है और उसके बाद यहाँ से मैं ये जो सारी चेक बॉक्स है वहाँ पे मैं क्लिक करूँगी। देखो ये सारे चेक बॉक्स में क्लिक करूँगी। सेव पासवर्ड यहाँ पे मैंने नहीं किया और उसके बाद मैं यहाँ से क्लियर डेटा वहाँ पे क्लिक करूँगी और उसके बाद this site seems important to you ऐसा मैसेज आएगा और उसके बाद मैं क्लियर पे क्लिक करूँगी। तो ये सारी हिस्ट्री जो है वो डिलीट हो जाएगी। तो ये थी सीधी सी प्रोसेस। बट अगर ये हिस्ट्री मुझे सच में डिलीट हुई है कि नहीं ये देखने के लिए मैं टैब क्लोज करूँगी और फिर से मैं थ्री डॉट्स पे जाके हिस्ट्री पे क्लिक करूँगी। तो देखो यहाँ पे कौन सी भी हिस्ट्री नज़र नहीं आ रही, मतलब ये डिलीट हो जाए हुई है। तो ये ऐसी है, ऐसी हम Chrome Browser की हिस्ट्री डिलीट कर सकते हैं। तो कैसी लगी ये वीडियो? अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगती है तो लाइक, शेयर एंड कमेंट करना मत भूलना और ऐसे ही नई वीडियोज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करना। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट आइडियाज़ के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।